नमस्कार दोस्तों, Shiksha Academy के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती परीक्षा 2019 के बारे में। दोस्तों, इसमें हम जानेंगे कि क्या यहाँ पर शिक्षण योग्यता रहेगी, कौन-कौन से यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट लगेंगे और क्या इसकी आयु सीमा है और भी बहुत कुछ इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं। तो आप बने रहिए, आप हमारे साथ इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, नए मेहमानों से निवेदन है, यदि आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दीजिए ताकि जो भी नया अपडेट आता है तो उसका इन्फॉर्मेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों इसकी क्या क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपकी ज़रूरत पड़ेगी उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती परीक्षा 2019 में। ठीक है दोस्तों, आपके लिए बता दें कि सबसे पहले तो आपका आधार कार्ड होना ज़रूरी है। आपका आधार कार्ड यदि एडिट नहीं हुआ तो आपका आधार कार्ड बिल्कुल एडिट करवा लीजिए, क्योंकि जो कि आपकी मार्कशीट में नाम रहता है उसी के आधार पर ही आधार कार्ड पे नाम रहना चाहिए। इसलिए दोस्तों, आधार कार्ड में इस भर्ती प्रक्रिया में भाग लेने के लिए उम्मीदवार के पास आधार कार्ड होना अनिवार्य होगा। ठीक है, क्या आधार कार्ड होना अनिवार्य होगा इस परीक्षा इस परीक्षा में भाग लेने के लिए। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं दोस्तों शैक्षणिक प्रमाण पत्रों की। दोस्तों, इस इस भर्ती प्रक्रिया में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवार के पास शैक्षणिक प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप बारहवीं पास हो गए और आपका रिजल्ट नहीं आया, डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं आए और आप इसको फॉर्म भर दे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जो भी आपके शैक्षणिक प्रमाण पत्र हैं वह आपके फिजिकली हाँ अपने साथ हो, यानी कि कोई चीज़ सॉफ्ट कॉपी में नहीं चलेगा, आपके पास होना ही चाहिए। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं दोस्तों जाति प्रमाण पत्र की। दोस्तों, इस भर्ती प्रक्रिया में भाग लेने वाले उम्मीदवार के पास जाति प्रमाण पत्र भी होना अनिवार्य है। यानी कि दोस्तों, जाति प्रमाण पत्र यदि आपका नहीं बना है तो आप बनवा लीजिए, क्योंकि दोस्तों बहुत जल्द ही यहाँ पे फॉर्म भरे जाने। अभी इसकी ऑफिशियल डेट नहीं आई है कब से इसका फॉर्म भरे जाना है, लेकिन दोस्तों जनवरी में इसके फॉर्म भरे जाएंगे और लास्ट जनवरी तक इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। तो दोस्तों, यदि आपका जाति प्रमाण पत्र नहीं बना है तो आप जल्दी से अपना जाति प्रमाण पत्र बनवा लीजिए। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं दोस्तों स्थायी निवास की। दोस्तों, इस प्रक्रिया में उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी ही ले सकते हैं। यानी कि दोस्तों, जो यहाँ पर लेखपाल की भर्ती होने वाली, इसमें केवल उत्तर प्रदेश के विद्यार्थी ही यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, अदर स्टेट के बिल्कुल भी आवेदन इसमें नहीं कर सकते। ठीक है, तो अदर स्टेट के बिल्कुल भी परेशान ना हो, जो कि यूपी के मेन निवासी या स्थायी निवासी वही लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों शैक्षणिक योग्यता की, क्या आपकी योग्यता होनी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रक्रिया में भाग लेने वाले उम्मीदवारों को कम से कम बारहवीं पास होना अनिवार्य होगा, यानी कि बारहवीं पास हो भाई उम्मीदवार इस भर्ती प्रक्रिया में भाग ले सकता है। तो कम से कम इसमें बारहवीं पास होना अनिवार्य है। कितना? बारहवीं पास होना अनिवार्य है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों आयु सीमा की। तो दोस्तों आयु सीमा की बात करें तो आवेदन करने वाले उम्मीदवार की आयु सीमा यहाँ पर दोस्तों 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। कितनी? 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों 18 से 40 वर्ष भी बहुत हो, आयु हो जाती है, इससे 40 साल से ज़्यादा नहीं, 40 साल का यदि आप ज़्यादा रहोगे तो आप यहाँ पर फॉर्म नहीं भर पाओगे। तो इसलिए दोस्तों 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 40 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आपकी एज। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना आयु सीमा के बारे में, शैक्षणिक योग्यता, स्थायी निवास के बारे में, और इसके बाद बात करते हैं जाति प्रमाण पत्र के बारे में, शैक्षणिक प्रमाण पत्र के बारे में और आधार कार्ड के बारे में। तो दोस्तों यह संपूर्ण जानकारी हमने आपको प्रोवाइड कराई। तो इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने चैनल Shiksha Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।